जब भी बात आती है maggi की तो maggi खाना किसे नहीं पसंद है। बहुत कम टाइम में बनके तैयार हो जाती है और खाने में भी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। बच्चों से लेके बड़े तक ये सभी को काफ़ी पसंद आती है। तो hello everyone, once again welcome back to recipe Adda by Megha. तो फ्रेंड्स, मैं हूँ Megha और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी सबकी favourite two minute Maggi recipe. तो यहाँ पर मैंने एक पैकेट लिया है maggi का और इसे मैं इस तरह से हाथ से क्रश कर रही हूँ। इसके बाद क्या करेंगे कि पैकेट को खोल लेंगे। तो ये देखिए, maggi मैंने अच्छे से क्रश कर ली है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें पानी ऐड करेंगे। इसके बाद ऐड करेंगे एक टेबलस्पून मटर के दाने, एक टेबलस्पून बारीक चॉप की हुई कैप्सिकम, एक tablespoon sweet corn, two tablespoon बारीक कटा हुआ टमाटर, टू टेबलस्पून बारीक कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, नमक स्वाद के अनुसार, वन एट्थ टी स्पून हल्दी powder, one eighth teaspoon black pepper powder और इसके बाद जो हमने maggi क्रश करके रखी थी उसे ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब maggi में अच्छे से उबाल आ जाए तब हम इसमें जो maggi के अंदर मसाला निकलता है उसे ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। 30 से 40 सेकंड्स के लिए पका लेंगे। अब हम ऐड करेंगे दो अंडे। तो मैं यहाँ पे दो अंडों को इस तरह से तोड़ के डाल रही हूँ। तो ध्यान रहे यहाँ पे आपको गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है और ढक कर एक मिनट के लिए पका लेंगे। इसके बाद ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, हल्का सा मिक्स करेंगे और 30 से 40 सेकंड के लिए और पका लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी जो egg maggi है वो पूरी तरह से बनके तैयार है और आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा इसका कलर आया है, दिखने में भी काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है और यकीन मानिए खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अगर आपको भी maggi पसंद है तो आप इस तरह से egg maggi एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए, ये आप सभी को बहुत पसंद आएगी। तो बाय द वे आपको ये recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ और इसी तरह की और अमेजिंग रेसिपीज़ के लिए वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।